साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। Anti Corruption मैटर में FIR पर हम जोर ही नहीं देते हैं और केस लड़ने पहुंच जाते हैं। कई बार कहते हैं ना कि हाथियों की फौज पर चींटी भारी। सारे डॉक्यूमेंट्स सब कुछ आपने देख लिया और आप कॉन्फिडेंट हैं कि आप केस को हिट कर देंगे, पर सबसे छोटी बात और सबसे बड़ी बात को आपने तो क्लिक ही नहीं करा, वहाँ तक आपकी अप्रोच ही नहीं हुई, वहाँ तक आप पहुँचे नहीं, जो कि है आपके केस की FIR. साथियों मैं हमेशा ही देखता हूं कि आप एसीडी मैटर को कैजुअल लड़ते हो, पता नहीं क्या आपके माइंड में है। आप लोग एक बात कान खोल के सुन लो और समझ लो, Anti Corruption मैटर में यदि आपको सजा होती है तो तीन नुकसान जो हैं हमेशा ही आपको झेलने होंगे। सबसे पहली बात, आपको जेल जाना पड़ा, आपकी नौकरी गई, और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपके बेनिफिट्स गए। एक तीर से दो शिकार तो होते हैं, पर यहाँ शिकार ही तीन हो रहे हैं। जरा सोचिए कि अपने कैरियर से, अपनी ज़िंदगी से आप खेलने जा रहे हैं, कितना कैजुअल आप केस को लेते हैं। यकीन मानिएगा, अगर इतना सा भी मेहनत कर ली, इतनी सी भी, और सिंसियरली कर ली, definitely you will get a success. इतनी मेहनत नहीं करनी है कि सब काम छोड़ दो, जंगलों में चले जाओ, अपनी फाइल को पढ़ते रहो। सिर्फ इतनी सी मेहनत करनी है कि जो पॉइंट है उस पर वर्कआउट करना है और इजीली अपने केस में जो है अपने को क्लिक करना है। साथियों आज का जो टॉपिक है मैंने पूरा का पूरा तैयार करा है FIR के ऊपर, और जिसमें मैं डिस्कस करने वाला हूं वो महत्वपूर्ण बारह बिंदु जिस पर हम ध्यान ही नहीं देते हैं। क्योंकि साथियों अक्सर ऐसा होता है कि छोटे-छोटे बातों पर ध्यान नहीं देने से बड़ी-बड़ी मुसीबतें जो है वो क्रिएट हो सकती हैं। तो साथियों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपकी लाइफ से जो है जुड़ा हुआ है। तो साथियों शुरू करता हूं आज का प्रेजेंटेशन। साथियों आज हम बात करेंगे FIR ACB matters में। क्लियर? एक्चुअली होता क्या है कि एसीबी मैटर में ये डॉक्यूमेंट जो है आप नज़रअंदाज कर देते हैं और इस पर ध्यान नहीं देते हैं, जिसका परिणाम ये होता है कि जीता हुआ केस भी आप हार जाते हैं। साथियों एक छोटी सी बात कहूँ, कई बार कहते हैं ना डूबते को तिनके का सहारा, वो तिनका मालूम है कौन सा है आपके केस में? वो ये FIR ही है, जिस पर आप ध्यान ही नहीं देते हैं और आपको लगता है कि हम पूरा का पूरा जो है केस पढ़ लेंगे और उसको पढ़कर जो है अपने सॉल्यूशन को प्राप्त कर लेंगे। मैं कहता हूँ नहीं, जितना छोटा से छोटा चीज़ों पर आप ध्यान देंगे उतना ही सक्सेसफुल आप जो है बन पाएंगे। और सक्सेसफुल लोगों की निशानी यही होती है कि वो बड़ा काम नहीं करते हैं, वो छोटे काम को बड़े तरीके से करते हैं। तो अगर आपको केस जीतना है तो यकीन मानिएगा कि ये FIR केस जीतने में सौ परसेंट आपकी हेल्प करने वाली है। बट वो बारह बिंदु आपको समझने होंगे जिसके ज़रिए आप केस में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। साथियों सबसे पहले आप समझ लें कि जो भी FIR कटती है ये कटती है धारा एक सौ चौपन सीआरपीसी के तहत। यकीन ना आए तो अपने अपने केस की कंसर्न FIR को खोल कर देख लेना और उसमें ये धारा जो है आपको मिलेगी, जिससे ये इंडिकेट है कि Anti Corruption जो भी ट्रैप कार्रवाई करती है उस ट्रैप कार्रवाई के तहत या उसके बाद जो FIR कटती है वो सीआरपीसी की धारा 154 में कटती है। इसका मतलब Prevention of Corruption Act में FIR काटने का प्रावधान नहीं है। वो लोग डिपेंड है जनरल कानून में जो कि है सीआरपीसी, Hindi में कहेंगे दंड प्रक्रिया संहिता, और इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म है the code of criminal procedure. एक मोटी मोटी बात समझ लें। अब आपसे मेरी प्रार्थना ये है कि फटाफट गूगल खोलो और 154 सीआरपीसी को खोलो। एक चमत्कारी चीज़ जो है आपको दिखाई देगी, वो चमत्कारी चीज़ कोई सोना नहीं है, सिंसियरली देखो वापस से, ये है एसएचओ शब्द। एसएचओ का फुल फॉर्म है स्टेशन हाउस ऑफिसर, Hindi में कहेंगे थानाधिकारी या कंसर्न थाने का इंचार्ज। इसी के पास जो है FIR काटने की शक्ति है, पावर है। जब शक्ति कानून ने दी है तो वही इसको जो है एक्सरसाइज कर पाएगा। अब आपकी FIR कौन काट रहा है? चौकी इंचार्ज, जिसके पास पावर नहीं है। तो ये पॉइंट जो है आप ध्यान में नहीं रखते हो, ना ही इसको रेज करते हो, जिसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो है डिपार्टमेंट जो है उठा लेती है कि आपकी खामोशी का हमने उठा लिया फ़ायदा, वो वाली बात है। तो कुल मिला के इस पॉइंट पर जो है ध्यान रखो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, एसएचओ तीन काम करेगा, FIR दर्ज भी करेगा, उसकी कॉपी फ्री ऑफ कॉस्ट परिवादी को देगा, और तीसरी बात मौके पर इन्वेस्टिगेशन के लिए या तो खुद प्रोसीड करेगा या किसी को ऑथराइज करेगा। तीनों की तीनों बातें आपके केस में इनिशियल स्टेज पर होती नहीं है, तो आप ध्यान क्यों नहीं देते? ये सबसे मेजर पॉइंट है, पॉइंट नंबर वन, जिसमें हम ध्यान नहीं देते हैं और अल्टीमेटली हम केस को जो है लूज़ करते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये देख लो जिला और दूसरा है थाना। अब इसमें कंफ्यूज नहीं होने का है अपने को, मैं थोड़ा सा पेन किंग चेंज करता हूँ, otherwise it will make confusion to you. क्या चीज़ है ये कि जो भी जिला है उस पर्टिकुलर ज़िले में ब्यूरो होगा Anti Corruption का। ये ब्यूरो क्या है Anti Corruption की हेल्प के लिए, जैसे आपकी हेल्प के लिए घर में कौन-कौन है तो आप जानो, बट यहाँ पर इनकी हेल्प के लिए डिपार्टमेंट है, तो वो डिपार्टमेंट जो है थाने की हेल्प करता है और ये इंडिकेट करता है कि हम आपके इशारों पे जो है काम करेंगे। बट सबसे प्राइमरी चीज़ ये है कि इसकी पावर जो है वो लिमिटेड है। कई बार थाना या सचिवालय इनको काम करने के लिए या इनकी स्मूथ फंक्शनिंग के लिए नियम, कायदे, कानून, नोटिफिकेशन जो है जारी करता है। एक बात समझ लो, घोट कर समझ लो कि कोई भी नियम अगर संविधान के या कानून के अगेंस्ट है वो नियम प्रिवेल नहीं करेंगे। यकीन नहीं मानो तो आर्टिकल 13 संविधान खोल के आज ही पढ़ लेना, आपको बहुत जल्दी जो है क्लियर हो जाएगा। और ये भी क्लियर हो जाएगा कि जो काम Anti Corruption कर रही है वो काम आरंभ से ही जो है वो इलीगल है। पर आपको समझाए कौन? आप तो कहते हो साहब हमको पकड़ लिया, हमारी जो है बेइज्जती हो गई, हमारे जो है फ़ोटो छप गई अखबार के अंदर, तो अल्टीमेटली आप लोग ही जो है वो परेशान होते हो। तो आपकी परेशानी का समाधान आप खुद हो, पर यदि आप करना चाहो तो डिपार्टमेंटल रूल्स को चैलेंज करो, चाहे उसके लिए आपको हाई कोर्ट जाना पड़े जाओ, घबराओ मत, पर चैलेंज करना पड़ेगा। भगत सिंह हर घर में नहीं होता है, भगत सिंह पैदा हर घर में नहीं होता है, भगत सिंह अपने कर्मों से बना था। तो ऐसा ही काम आपको करना है कि आपको इतिहास में जो है याद रखा जाए। कई मुकदमे तय होते हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट तक, उनकी नज़ीरें भी काम इसलिए आती हैं क्योंकि वो लोग लड़े। वो लोग ऐसे नहीं थे कि घर पर बैठ गए और उनको ये करना था कि साहब हमें क्या होगा, हमारा कैसे होगा। तो आपको घबराने का नहीं है। इस सेकंड पॉइंट पर भी जो है जोर देके चलना है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ब्यूरो के पास जो है शक्तियाँ नहीं है, तो ऐसी क्या स्थिति आ जाती है कि ये शक्तिमान होकर हमारे ऊपर जो है हावी हो जाती है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, जो कॉलम है FIR का और FIR की डेट का, ये चमत्कारी कॉलम इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये कॉलम पर जो अंकन होता है ये ब्यूरो का मुख्यालय करता है। FIR कटी चौकी पर और उसका नामांकन हो रहा है थाने के ऊपर। कितनी बड़ी विडंबना इस देश में है। सीबीआई का प्रोटोकॉल आप देखो तो बिल्कुल डिफर है कि सीबीआई में क्या है कि पहले FIR काटते हैं फिर जांच करते हैं। यहाँ तो पूरी जांच कर ली और उसके बाद FIR काट रहे हैं। ये पूरी की पूरी FIR सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि पोस्ट इन्वेस्टिगेशन डॉक्यूमेंट है, कचरा है, इसको उठा के कूड़ेदान में फेंक दो, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। पर उस पर आपको सजा हो रही है क्योंकि आप लोग ध्यान नहीं देते हो। सबसे गड़बड़ और सबसे ईमानदारी की बात जो है। अब पॉइंट नंबर चार, फिर मुझे पेन की इंक जो है चेंज करनी पड़ेगी, अदरवाइज फिर कहोगे कि हमको जो है समझ में नहीं आ रहा है, हम कंफ्यूज हो रहे हैं। ठीक है जी, ये पॉइंट नंबर तीन अपन लिख दिया अपन ने, ये पॉइंट नंबर चार अपन जो है क्लिक कर रहे हैं यहाँ पर। इस पार्ट में होता है धाराओं का विवरण, जिसमें आप लोग जो है बहने का प्रयास करते हो और अल्टीमेटली बह जाते हो गलत राय से या अपनी नाकामियों से। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जिन धाराओं को लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है इन्वेस्टिगेशन के बाद में। अब ज़रा सोचो कि सबसे इंडिकेटिव पार्ट क्या है कानून का, कि सबसे पहले FIR कटेगा फिर इन्वेस्टिगेशन होगा। ये तो पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, मौके पर जा रहे हैं, सैम्पलिंग कर रहे हैं, आपको अरेस्ट कर रहे हैं और उसके बाद FIR काट रहे हैं। मतलब अरेस्ट कर लिया FIR से पहले, सबसे हैरानी की बात, और आपने जो है इस पर ध्यान नहीं दिया तो वहाँ तो आपका अरेस्ट ही इलीगल है, सबसे इंपॉर्टेंट बात। और उसी के साथ साथ इंडिकेट करूँगा कि ये पूरी की पूरी FIR जब कॉन्कॉक्टेड है और पूरी की पूरी FIR फैब्रिकेटेड है तो ये FIR इस पार्ट पे जाकर जो है इलीगल हो जाती है, जिस पर हम ध्यान ही नहीं देते हैं। अब आते हैं पॉइंट नंबर पाँच पे, जो सबसे महत्वपूर्ण है, घटना घटने का दिन और समय। एक्चुअली क्या होता है कि बहुत छोटी सी बात अपने केस में समझ के चलना, बहुत छोटी सी बात है कि जब FIR से पहले तहरीर रिपोर्ट लिख के दी जाती है तो उस समय कहता है कि मुझसे वो मांग कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं और बार बार जो है बुला रहे हैं, मेरा शोषण कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि वहाँ पर वो डेट और टाइम जो है स्पेसिफिक नहीं करता। तो चमत्कारी रूप से एसीडी को कैसे मालूम चला कि इस दिन आपसे मिलने आया, इसका मतलब वो प्लानिंग से जो है वर्कआउट कर रहा है। इंपॉर्टेंट बात ये, इनकी FIR क्या है कि साहब मिलने गया, पैसे मांग रहा, मैं दुखी हो चुका हूँ, अब मैं रिपोर्ट करता हूँ। इट मीन्स पहले मिलकर आया फिर अब रिपोर्ट कर रहा है। और एसीडी क्या करी चमत्कारी रूप से इसी कॉलम में कि भैया इस तारीख को आपने डिमांड किया, घटना इस तारीख की है, तो ये मालूम कैसे पड़ा एसीडी को, इसका मतलब वो पूरा प्लान्ड गेम जो है चल रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब आपको जो है पैसा दिया गया, और उसके साथ साथ ट्रांसक्रिप्ट बनी जहाँ पर डिमांड को कॉरोबरेट कर रहे हैं। अब मान लो इनिशियल डिमांड में स्थिति है कि तीस हज़ार रुपये की मांग करी और बाद में आगे स्थिति के साथ दस हज़ार रुपये की मांग हो रही है, जो कॉरोबरेटिंग एविडेंस है वो मैच ही नहीं खा रही है, तो घटना का इनिशियल डिमांड, इंसेप्टिंग डिमांड कब है वो तो पता ही नहीं एसीटी को, और आपको उठा के बंद कर दिया। पर आप ध्यान दो, ऐसा काम नहीं चलेगा। इस पॉइंट को पकड़ के चलो, देखो अपनी FIR में मजा आएगा, देखो उस चीज़ को, खोलो FIR भी कभी निकालो, मेरे साथ साथ चलो, वीडियो को पॉज करो, देखो निकाल के। अभी देखा कि नहीं देखा, या केवल वीडियो देख के टाइम पास करना है? नहीं करना ना टाइम पास अपने को, तो निकालो FIR को, जल्दी निकालो, रोको, मैं रुका हुआ हूँ। चलो यहाँ से हम आगे चलता हूँ। थाने पर सूचना प्राप्ति का समय, मेरे पास अभी रिसेंटली एक FIR आई थी बांसवाड़ा से, देख के मुझे बड़ी हैरानी हुई कि घटना घटने का दिन तो है सात छः दो हज़ार इक्कीस, लिख दूँ, लिख दिया, राइटिंग मेरी ठीक है। और थाने पर सूचना जो प्राप्त हुई है वो प्राप्त हो गई चार छः दो हज़ार इक्कीस को। चमत्कारी घटना, सबसे हैरानी की बात है ये, चाहो तो मुझसे कॉपी ले लेना FIR की, पढ़ लेना उसको निकाल के। पर सबसे इसलिए हैरानी की बात है कहता हूँ कि घटना घटने से पहले ही एसीटी को मालूम पड़ गया कि इस जगह इस समय आप जैसा महापुरुष रिश्वत लेगा। कितनी हैरानी की बात है, पर थोड़ा सा ध्यान दे लो तो केस को निकाल दोगे, नहीं दोगे तो घूमते रहना वकीलों के चक्कर में, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पर आपको अगर अपनी ज़िंदगी बनानी है तो आगे खुद बढ़ना पड़ेगा, नहीं बनानी है फाइल दियो, फीस दियो, रोते रहो और कुछ नहीं हो सकता आपका। क्लियर बात समझ लो बिल्कुल ये। अब आखिरी जो कॉलम है इसमें, इसी के इंडिकेटिव में जो है नंबर छः कि सूचना किस्म की सूचना दी किसे गई है, मौखिक या लिखित। इस पर मैंने विस्तृत वीडियो बना दिया है, तेरे रिपोर्ट का वो देख लेना, आपको दिख जाएगा आई बटन के अंदर, और बहुत ही इफेक्टिव वीडियो है, और वहाँ से क्लियर हो जाएगा तेरे रिपोर्ट में क्या क्या बदमाशी जो है होती है और क्या क्या फ़ायदा जो है आप उठा सकते हो। अब वापस से जो है मैं पेन चेंज कर लेता हूँ, लाल पेन ले लेता हूँ। घटना का स्थल, यहाँ पर कुछ डिस्टेंस जो है मैंने लिखी है, केवल एक इल्यूसिव डिस्टेंस है। एक्चुअली क्या होता है, ये लोग जो भी कार्रवाई करते हैं तो वहाँ पर डिस्टेंस को इंडिकेट करते हैं कि थाने से जो है उस जगह की जो है दूरी क्या है, ताकि घटना में जब देरी हो जाए तो उसको स्पष्ट कर देंगे साहब घटना स्थल से थाना बहुत दूर था, इसलिए FIR में देरी हो गई है। अरे भाई जब कार्रवाइयाँ ही चौकी कर रही है, थाना पिक्चर में नहीं है, तो ये लिखा कैसे कि मतलब घटना घटी थाने पे लिख रही है चौकी। कमाल हो गया ना देखो, पर कमाल हो गया तो हो ही रहा है, होगी आप लोग बोलते नहीं हो इसलिए वो कमाल कर रहे हैं। उसके बाद जिस जगह घटना घटी उसका जो है पता लिख दिया, ये लिख दिया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। भगवान ही मालिक है इनका। घटना कई बार तीन जगहों पर घटती है, लिखते एक जगह पर ही है, तो उठाओ पॉइंट्स को। आप नहीं देखोगे तो अगला देखने के लिए राजी नहीं है। आप दिखाओ कोर्ट को कि साहब ये गलती हुई है एसीटी से, तभी मालूम पड़ेगा एसीटी को कि मैनिपुलेशन जो है हो रहे हैं। अब थोड़ा सा अपन आगे चलते हैं, यहाँ पर इसमें आएगा जो आपको फंसाने वाला है परिवादी, नंबर सात लिख दिया मैंने इसको कि उसका नाम पता, जन्म तिथि, ये कुंडली नहीं है <laughs> ये उसका जो है ब्यौरा है <laughs> तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है अपने को। और यहाँ पर आपका विवरण है, आपका नाम लिखा जाएगा महापुरुष की डायरी के अंदर के साहब इस आदमी ने जो है रिश्वत ली है। अब ये कॉलम देख लो नंबर आठ पे, जो मैं हमेशा कहता हूँ जिस पर आपको ध्यान देना है, कॉलम नंबर आठ के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये।
कि घटना में देरी होने का कारण, घटना में देरी हमेशा होती है सौ परसेंट, उसके बावजूद भी ये कॉलम जो है हमेशा खाली छोड़ा था। और कई बार लिखा रहता है कि कि देरी हुई है परिवादी के पार्ट पर, जब देरी है तो उसका फ़ायदा आपको क्यों नहीं। डॉक्यूमेंट पूरा का पूरा एंटी थॉट हो गया, डॉक्यूमेंट पूरा का पूरा जो है आफ्टर थॉट हो गया, दोनों साथ मैंने इसलिए बोले हैं anti thought and after thought कि जो थॉट रेगुलर होने चाहिए उसके विपरीत जाकर FIR ड्राफ्टेड है, और आफ्टर थॉट इसलिए कि पूरा सोच कर कॉन्स्पायर करके खेल जो है खेला गया, ध्यान दे लो उसके ऊपर। उसके अलावा चुराई हुई संपत्ति, ये पॉइंट नंबर नौ पे आ गया, उसका विवरण दस में आ गया। उसके बाद इसकी विषय वस्तु, इसमें सारी घटनाएं लिखी होती है कि क्या क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, और एंड में यहाँ पर चौकी इंचार्ज होगा वो साइन करेगा, इसको जो है कंसर्न थाने पर या जो डिपार्टमेंट है वहाँ भेज देगा, फिर वहाँ से FIR जो है कट के उसका नामांकन होके और जो है कोर्ट को पहुँच जाएगी। तो कुल मिला के ये छोटी छोटी बातें ज़रूर हैं, पर है ये इंपॉर्टेंट। आप लोग ध्यान दे लोगे तो बच जाओगे, नहीं दोगे तो ठीक है, अखबार में फोटो आ जाएगी कि रिश्वतखोर को सज़ा, काम ख़त्म। मुझे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लोग पढ़ेंगे हंसेंगे और जगह सही जो है आपकी होगी। तो कुल मिला के थोड़ा जग लो, अपने लिए मेहनत कर लो, जीत जाओगे, कोई तकलीफ नहीं होगी। अदरवाइज तो ठीक है, जो हो रहा है वो तो होता रहेगा। ठीक है जी, टॉपिक को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कर देना। ऐसे ही टॉपिक्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।